साथियों कॉंग्रेस आज देश की सबसे बड़ी दशा दिशा विहीन दिशा विहीन पार्टी बन कर रह गई है इन दिनों कॉंग्रेस और उसके सवयोगी दलों ने एक नया पैतरा चला है ये पैतरा है नाम बदलने का पहले के जमाने में राजतान के लोग व्यापारियों की दुनिया बराबर जानते हैं पहले के जमाने में कोई पीड़ी कोई कमपनी अगर बदनाब हो जाए उसके फ्रॉड करने वाली कमपनी का चिठा निकल जाए तो तुरंत वा कमपनी वाले नया बॉर्ड लगा करके अपना कारोबार सुरू करकर के लोगों को ब्रमीत करने का काम करते हैं और नाम बदल करके लोगों को मुरक बना करके अपना धंदा पानी चलाने की कोशिश करते हैं कॉंग्रेस और उसके साथियों की जमात ऐसी फ्रोड कंपनियों की नकल कर रही है यूपीए के कुकरम लोगों को याद ना है इसलिए इन्हों ने अपना नाम यूपीए से बदल कर आई एन डी आई ये कर दिया और इतना लंबा कर दिया कि लोग भूल जाए यूपीए के नाम बटने नाम बटला है ताकि ये आतंगबाद के सामने गुटने टेकने का अपना पाप छिपा सके इन्होंने नाम बटला है ताकि ये कर्ज माफी के नाम पर किसानों से विश्वाजगात को छिपा सके यूपीए नाम बदल बटला है ताकि ये गरीबों के साथ किये गए छल कपड को छिपा सके और मैं आज राजस्तान की धर्ती से देश के लोगों को एक और बात बताना चाहता हूँ इनका तरीका वही है जो हमेशा देश के दुश्मनों ने अपनाया है पहले भी ये तो आई एंडिया के नाम से आये हैं लेकिन पहले इंडिया के नाम के पीछे अपने पाप को छुपाने का प्रहास किया गया है इंडिया नाम तो इस्ट इंडिया कंपनी में भी था इस्ट इंडिया कंपनी में इंडिया था कि नहीं था लेकिन इंडिया नाम अपनी भारत भक्ति दिखाने के लिए नहीं बलकि भारत को लूटने के इदादे से लगाया गया था आपको याद होगा कि कॉंग्रेस के साथनकाल में सीमी यानि स्टूडेंट इस्ट्लामिक मूव्मेंट अफ इंडिया बना था नाम में इंडिया था लेकिन मिशन इंडिया को आतंकी हमलों से बरबाद करने का था जब इसके कुकरमत सामने आए तो सीमी पे बेंड किया गया और ये बेंड हुआ तो फिर नया नाम लेकर आए उन्होंने भी नाम बढ़ ला पी एफाई सीमी बन गया पी एफाई यानि पॉपुलर फ्रंट आफ इंडिया नाम नया नाम में फिर इंडिया लेकिन काम वो ही पुराना साथियों आई एंडिया के नाम के लेबल से ये अपने पुराने कारणामों को छुपाना चाहते हैं यूपिये के कारणामों को छुपाना चाहता है है अगर इनको वह काई इंडिया की परवा होथी तो कै बीदेश वाध में जाकर के विजेश्यों से भारत में दखल देने के लिए बात करते क्या है अगर उन्हें इंडिया की चिंता होती तो क्या यह स्र्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक पर सवाल उठाते क्या इनको इंडिया की चिंता होती तो क्या ये गलवान में भारत की सेना के सौर्य को कटगरे में रखते क्या साथियों ये बही चहरे हैं जो आतंकी हमला होने पर दुनिया के आगे रोते थे कुछ नहीं करते थे इने देश के सुरक्षा बलो के सामर्थ पर बरोसा नहीं है ये वही चहरे हैं जिनोंने हमारे शैनिकों का हक मारा है दसकों तक हमारे शैनिक वन रैंक वन पैशन मांगते रहे लेकिन इनोंने नहीं दिया जो लोग टुकडे टुकडे गैंग को गले लगाते है जो लोग भारत में भाषा के आधार पर बंटवारा करते है जो लोग विदेशों से सम्मंद भी इस आधार पर बनाते है कि उनका वोट बैंक नाराज ना हो जाए जिनके लिए राष्ट हित नहीं बलकि वोट बैंक सरवो परी है बेलोगा जब आई एंडी आई एकी बात करते है तो दिखावा लगता है चलावा लगता है जूठ लगता है बाई और बैनों इन लोगों में अहंकार कुट कुट कर भरा हुआ है एक बार इनोंने नारा दिया था इंडिरा इस इंडिया इंडिया इस इंडिरा और तब देशकी जनता ने उनका हिसाब चूकता कर दिया था चुन-चुन करके शाप कर दिया था उखाण फैका था उन लोगों कुट अहंकार ने अहंकार से भरे हुए दो लोगों ने फिर वही पाप दो राया है ये सुधनन्य को तयार नहीं है ये लोग कह रहे हैं UPA is India, India is UPA, इनका जनता पर फिर से एक बार वही हाल करेगी जो पहले किया था